हेले स्टूडेंस वेलकम तु भी एच्छू पार्चाला मैं आपकी होम साइंस के मेंटॉर आची इरबानी आपका स्वागत करती हूं इस डेमो ग्लास में तो आज मैंने अपनी पेट क्लास में क्या पड़ा है रिसोर्स तो रिसोर्स क्या होता है वो टूल होते हैं जो हमें क करने के जो हमारे को सोंते वह अचीज करने के काम आते हैं महुत सारे टूल सोगया अलग अलग मैं हो गया टाइम हो गया हमारे साल हमें मिल इस वैødus एक रिसोर्स है जिसको हम एक तरीके से यूस करते हैं ताकि हमारा जो गोल है वह क्यों फो वेलेबल मीन्स होते हैं, गोल को रीच करने के लिए, रिसोर्स क्या होते हैं, वो समान होते हैं, वो चीजे होती हैं, हमारे सराहनिं में, जो कि हम यूस करते हैं, ताकि हमारा गोल हम रीच कर सके और हमारे डिमार्ट को मीट कर सके, ठीक है, according to them, a resource means anything which is used for attainment of goals, example, time हो गया, energy हो गया, money हो गया, और भी बहुत साइच चीजे हो गया, हम सब एक तरीके से यूस करते हैं, ताकि हम अपना गोल अटेंगा सके, next क्या है, Betty B. Swenson के according क्या है, कि resources, tangible और intangible components होते हैं, मतलब human और non-human resources होते हैं, which one uses to achieve goals, जो हम use करते हैं अपने goals को अचीव करने के लिए, objectives को अचीव करने के लिए, demands को मीट करने के लिए, next है, objectives, पहले तो achievement of goal, सबसे important resource का क्या objective होता है, कि हमें अपने goals को अचीव करना है, तो हम कैसे better way में अपने resources, जो हमारे पास limited resources, कैसे better way में use करें, ताकि हमारा goal है, वो achieve हो सके, next है, economy of resources, तो हमारे पास बहुत limited resource होते हैं, तो हमें उस, कैसे हम उसे wisely use करें, ताकि हमारा goal है, वो हम attain कर सके, तो यह नहीं होता है, कि हमारे पास बहुत साल resources है, हमारे पास एक limited resources है, हमें उसे ही use करके, अपने goals को achieve करना है, जाहे कोई भी goal हो, सब के पास ऐसा नहीं होता, कि अगर एक particular goal को भी achieve करना है, तो यह नहीं कि हम अपने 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 रिसोर्सें हैं, हम सब रिसोर्सें अलग अलग तरिक्ये से यूज करते हैं तो यह है मेरी डेमो क्लास, अगर आपको मेरे क्लास जॉइंट करना है, तो आप पे इड क्लास जॉइंट कर लो तो प्लीज नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक नंबर दिया होगा, उस पे आप डाइल करो और प्लीज सारा आपको नॉलिज मिल जाएगा कि आपको कैसे जॉइंट करना है, क्या करना है, तो आप कर लेना, हाई जिए